Hello friends, welcome back to my channel. So आज की वीडियो में आप सबको बताने वाली हूँ कि हमारे ब्लाउज़ का जो कंधा होता है वो क्यों गिरता है। कंधा यानी ये वाला जो है, ये इसको कंधा कहते हैं और ये अक्सर होता है कि ये हमारा जो कंधा है वो हमारे कंधे से यानी बॉडी से इस तरह से उतरने लग जाता है। तो ये ऐसा क्यों होता है हमारे ब्लाउज़ में, आज मैं आपको यही बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी बार जो है कटिंग में मिस्टेक होने की वजह से भी जो है हमारे ब्लाउज़ के कंधे गिरते हैं, या तो ऐसा भी हो सकता है कि आपने स्टिचिंग में कुछ मिस्टेक की हो जिसकी वजह से जो है कंधे गिरते हैं। तो मैं आपको कुछ कारणों के बारे में बता रही हूँ कि कौन-कौन से कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से जो आपके कंधे हैं वो गिर रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो बात ये हो सकती है कि आपके ब्लाउज़ में आपका जो आर्म होल है, आर्म होल यानी ये वाला पार्ट, इसको हम लोग आर्म होल बोलते हैं, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा टाइट हो गया है। अगर आपका आर्म होल टाइट हो जाता है तो इसमें क्या प्रॉब्लम होती है कि आपका जो ये कंधा होता है ना, ये यहाँ पे आर्म होल में ही अटक जाता है, यानी आर्म होल से ही ये जो है ऊपर जहाँ तक इसको उठना चाहिए आपके बॉडी में, ये वहाँ तक नहीं उठ पाता है और जिसकी वजह से जो है शोल्डर उतरने लग जाती है। तो ये एक प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसीलिए कभी भी आपका जो आर्म होल होता है यानी ये वाला पार्ट, ये कभी भी आपका टाइट नहीं होना चाहिए या बहुत ज़्यादा ढीला भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आपका आर्म होल लूज़ भी होता है ना, ये वाला आर्म होल अगर आपका लूज़ भी होगा तब ढीला होने की वजह से भी जो है आपका कंधा उतरने लगता है। तो आपको इस बात का ख्याल रखना है कि आपका जो आर्म होल है ब्लाउज का, वो ना तो ज़्यादा टाइट होना चाहिए ना बहुत ज़्यादा ढीला होना चाहिए। यानी आपका जो आर्म होल है उसको आपको हमेशा मेज़र करके रखना है। जैसे मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि जब भी आप बॉडी का मेज़रमेंट लें तो आपको आर्म होल का भी मेज़रमेंट ज़रूर से लेना है, ताकि आपका जो आर्म होल है वो परफेक्ट आए। तो दूसरा चीज़ ये हो सकता है कि आपका जो ये, इसको बोलते हैं मोहरी, ये स्लीव्स है, ठीक है, स्लीव्स की मोहरी है। काफ़ी बार क्या होता है, हमारा जो स्लीव्स होता है ना वो बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है। तो जब आपका मोहरी टाइट हो जाता है तो वहीं पे अटक जाता है। ये आपका जो कंधा है उसकी वजह से भी ऊपर नहीं चढ़ता आपके बॉडी में, जिसकी वजह से है आपके जो कंधे हैं वो उतरने लग जाते हैं। तो ये भी एक कारण हो सकती है कि आपका जो मोहरी है वो टाइट हो गया है, जिसकी वजह से आपके कंधे उतर रहे हो। तीसरा कारण ये हो सकता है कि आपका जो बॉडी है है वो लूज़ है, यानी यहाँ से जो यहाँ हम लोग लेते हैं ये आपका यहाँ पे इस जगह पे, यानी ऐसा भी हो सकता है कि आपने आर्म होल ज़्यादा कट कर दिया हो, इसकी वजह से भी लूजिंग आ जाती है। तो उसकी वजह से तो आपका जो यानी जो आर्म होल है वो भी लूज़ हो जाता है। लेकिन काफ़ी बार ऐसा होता है कि हम लोग बॉडी ही हमारा जो है वो लूज़ हो जाता है, तो उसकी वजह से भी जो है कंधे उतरने की प्रॉब्लम आती है। तो आप लोग जब भी डीप नेक बना रहे होते हो तो आप इस बात का ख्याल रखें कि आपका जितना भी बॉडी है उसमें आपको थोड़ा कम करके लेना होता है, यानी जितना आपका बॉडी है उतना आपको नहीं लेना है, क्योंकि आपका जो गला है, जब आपका डीप नेक होता है यहाँ से यहाँ तक जब आपका डीप नेक होता है तो ये फैलता है। तो इसीलिए जब भी आप डीप नेक बना रहे होते हो तो आपको जितना भी आपका बॉडी है, बस्ट का जितना भी है, उसमें आपको हल्का सा हाफ़ इंच जैसे करीब उसमें कम लेना है, ताकि जब ये फैले तो आपका बॉडी बिल्कुल भी जो है फिटिंग में आ जाए, बिल्कुल लूज़ नहीं रहे। तो इसीलिए इस बात का भी आपको ख्याल रखना है कि जब आप डीप नेक बना रहे हो तो थोड़ा सा जो है बॉडी पार्ट से आपको हल्का सा कम यानी मेजरमेंट लेके यहाँ पे आपको कटिंग करनी है अपने ब्लाउज की। और कारण ये भी हो सकता है कि आपने जो शोल्डर है वो ज़्यादा ले लिया है, यानी आपने जैसे नॉर्मली हम लोग जब गला बनाते हैं आठ इंच का, साढ़े आठ इंच का, तब आप साढ़े पाँच इंच तक जो आर्म होल है, सॉरी जो शोल्डर है वो लेते हो। लेकिन जब आप डीप नेक बना रहे हो, यानी पीछे से आपका डीप नेक होता है, ये वाला गला पीछे से जब आपका डीप नेक होता है तब आपको आपका जो शोल्डर होता है वो कम लेना होता है, यानी आप छः, उसमें साढ़े पाँच इंच आप नहीं ले सकते हो, ना कि आप छः इंच ले सकते हो, क्योंकि जब अगर आप डीप नेक बना रहे हो और आप साढ़े पाँच छः इंच ले लोगे शोल्डर, तो वो आपका जो गला है डीप, क्योंकि गला तो डीप है, तो इसकी वजह से आपका जो गला है वो फैलेगा और आपका जो शोल्डर है उतरने लग जाता है। तो हमेशा आपको इस बात का ख्याल रखना है कि शोल्डर आपको आपके गले के अकॉर्डिंग लेना है, ना कि आपके बॉडी के अकॉर्डिंग, यानी बस्ट के अकॉर्डिंग आपको कभी भी शोल्डर नहीं लेना है, बल्कि आपको अपने गले को सबसे पहले देखना है कि आप गला कितना इंच का बना रहे हो, उसके अकॉर्डिंग आपको जो है शोल्डर लेना है। तो उसकी वजह से भी जो है अगर वो कारण हो सकता है कि आपके ब्लाउज़ में ज़्यादा आपने शोल्डर लिया है, उसकी वजह से अगर कंधे गिर रहे हैं तो वो जो कंधे गिरने की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। और ये भी कारण हो सकता है, काफ़ी लोग क्या कहते हैं, आजकल फैशन है कि हमारा जो शोल्डर होता है ना, काफ़ी लोग एक इंच या डेढ़ इंच की रखते हैं, तो उसके चक्कर में क्या करते हैं, नेक की जो चौड़ाई होती है वो ज़्यादा ले लेते हैं। नेक की चौड़ाई से मेरा मतलब है, जब हम गले की ड्रॉ करते हैं तो आपने देखा होगा कि हम लोग जो है यहाँ से यानी ये आपका शोल्डर टोटल ले लेते हैं, उसके बाद नेक की चौड़ाई लेते हैं। तो हम लोग ज़्यादातर 2.75 तक, यानी अगर हैवी बर्स्ट है तो हम लोग 2.75 तक नॉर्मली जो है, नॉर्मली गला में हम लोग नेक की चौड़ाई लेते हैं। लेकिन अगर आप डीप नेक बना रहे हो, और काफ़ी लोग ऐसा करते हैं कि डीप नेक बना रहे हैं और उनको जो है शोल्डर, यहाँ पे शोल्डर ये जो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये काफ़ी चौड़ी है, ठीक है, ये दो इंच की है। लेकिन काफ़ी लोगों को होता है कि यहाँ पे एक इंच की चाहिए होती है या डेढ़ इंच की चाहिए होती है, तो उसके चक्कर में होता है कि नेक की जो चौड़ाई होती है वो ज़्यादा ले लेते हैं। तो उसकी वजह से भी जो होता है नेक बहुत ज़्यादा फैल जाता है और जो नेक है जो कंधे हैं वो उतरने लगते हैं। तो इस सिचुएशन में अगर आप ज़्यादा नेक की चौड़ाई ले लेते हो और आपका डीप गला होता है तो आपको उसमें डोरी लगाना ही लगाना है, वरना जो आपका कंधा है वो उतरेगा ही उतरेगा। तो इस बात का भी आपको ख्याल रखना है कि डीप नेक हो भले, लेकिन आपकी जो नेक की चौड़ाई है वो कभी भी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और ब्लाउज़ में काफ़ी बार ऐसा भी होता है कि सब कुछ आपका सही है, आपका शोल्डर सही है, आपने कटिंग सही की है, स्टिचिंग सही की है, फिर भी काफ़ी बार जो होता है शोल्डर फिर भी उतरने लगते हैं, यानी कंधे जो है वो उतरते हैं। तो उसकी वजह क्या हो सकती है? तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ, उसकी एक ही वजह हो सकती है जिसमें हम लोग बहुत लोग जो है उसमें ध्यान नहीं देते हैं, और वो है आपका नेक। जी हाँ फ्रेंड्स, काफ़ी बार हम लोग जो है नेक की फिनिशिंग सही से नहीं करते हैं, जिसकी वजह से जो है हमारे कंधे उतरने लग जाते हैं और हम परेशान हो जाते हैं कि हमने सही तरह से कटिंग की है, स्टिचिंग की है, फिर भी ये प्रॉब्लम क्यों होती है। तो इसीलिए आप जब भी नेक की जो हमारा नेक होता है उसकी फिनिशिंग आपको सही तरीके से करनी है। सही तरीके से मेरा मतलब है कि जब भी जैसे हम राउंड, ये तो आप देख सकते हो कि ये इस तरह का गला है, आप जब गोल गला बना रहे हो तब भी आपको इस बात का ख्याल रखना, आप उरेब पट्टी लगाते हो तो आपको जो है आपका उरेब पट्टी हल्का सा जहाँ पर भी राउंड आता है ना, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो ये आगे की तरफ है, ठीक है, तो जैसे यहाँ पे मेरा राउंड आता है तो यहाँ पे मैं क्या करूँगी, हम मेरा जो पट्टी है उसको मुझे हल्का हल्का से खींचना होता है, तो उसकी वजह से मैं जो है, और उसके बाद जब आप इसको पलटते हैं तो वहाँ पे आपको कट लगानी होती है ताकि जो आपका उरेब पट्टी है वो अच्छे से बैठ जाए, बॉडी में बिल्कुल भी लूज ना रहे, क्योंकि अगर आपका गला लूज होगा तो उसकी वजह से भी जो है कंधे उतरने लगते हैं। तो सबसे बड़ी चीज़ तो है आपको नेक की फिनिशिंग हमेशा अच्छे से करनी है। ऐसा नहीं कि मेरा ब्लाउज अच्छे से रेडी हो गया है और मैं नेक की फिनिशिंग जैसा भी करूँगी उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन ऐसा नहीं है फ्रेंड्स। काफ़ी बार होता है कि यानी बोल सकते हैं कि सौ में से नब्बे परसेंट जो है ने कंधे गिरने की प्रॉब्लम जो है वो नेक की वजह से ही आती है। तो इसलिए आपको नेक की फिनिशिंग में ज़्यादा ध्यान देना है और आपका गला बिल्कुल भी जो है लूज़ नहीं होना चाहिए। अगर आप जहाँ पे राउंड आता है अगर वहाँ पे आप उरेब पट्टी को नहीं खींचते हो तो आपका जो गला है वो लूज़ हो जाता है, यानी बॉडी में अगर आपका गला फिटिंग में नहीं बैठेगा तो आपका जो कंधे है वो उतरेंगे ही, आप भी समझ सकते हैं इस बात को। तो इसीलिए मैंने आपको बताया कि किस तरह से आपको फिनिशिंग कर आ, गले की किस तरह से आपको पट्टी लगानी है, तो राउंड में आपको खींच खींच के लगानी है और इस तरह से आपके जो कंधे गिरने की प्रॉब्लम है काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपको बताया कंधे गिरने की कुछ प्रॉब्लम जिसकी वजह से जो हमारे कंधे होते हैं वो गिरते हैं। तो I hope कि आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो, आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye.